जहिन दोस्तों, आज अपन पढ़ने जा रहे हैं गाउस नियम का तिसरा अनुप्रियोग और वो है एक समान अवेशित अपरिमित चालक पटिका के कारण किसी बिंदू पर विदुच्छत्र की तिवर्ता का मान ग्याद करना। दोस्तों, यह क्यूशन जो होता है, यह गाउस के अनुप्रियोग से लेकर कोई साभी क्यूशन होता है, वो दो भागों में विवाजित होता है। यहाँ पर अपने पास एक कोई अपरिमित, अपरिमित का मतलब होता है दोस्तों, अनन्त आकारवाली, अनन्त आकारवाली एक चालक पटिका है, यह कोई चालक पटिका है, इसका आकार क्या है दोस्तों, अनन्त है, अपरिमित है। मान लेते हैं इसको दोस्तों कि क्यों आवेश दिया गया है इस चालक पटिका को कितना आवेश दिया गया है क्यों आवेश दिया गया है इससे पहले का जो अनुपरियोग किया दोस्तों दूसरा जो अनुपरियोग किया उसमें एक अपरिमित परत थी और ये एक पटिका है पटिक का मोटी होती है, परत एक पेज के समान पतली होती है, इसलिए इसका ऐसा डियाग्राम, एक उर्बाद ध्यान रखना है दोस्तों, जब किसी चालक को आवेश दिया जाता है, तो वह चालक की सतह पर एक समान रूप से वित्रित हो जाता है, किसी चालक को दिया गए लेकर नहीं जा पाता तो यहां पर अपने को मान लेते हैं कि यहां से अपने को के अंधने को का मां करना है कि विजुश्यत्र की तिवरता का मान ज्याद करने के लिए इसकी केंदर ओ से उपर की साइड कुछ एक अलपांच छोटा एरिया लेने पर यहां पर जितनी उपर इससे यह एरिया लिया है डियेस यह शत्रफल जो लिया है उतना ही इस मूल बिंदू से नीचे भी एक चोटा सा अलपांच लेने पर डियेस वेक्टर इस अलपांच के कारण विजुश्यत्र की तिवरता किदर होगी दोस्तों अपने यह पढ़ रखा है कि धनावेश के कारण विजुश्यत्र की तिवरता हमेश्या मिंदू की तरफ होती है धनावेश के कारण विजुश्यत् दोस्तों दी इवेक्टर इधर और इस अलपांच के कारण विदुष्यत्र की तीवरता कि दरों की इधर दी इवेक्टर यहां पर एक ग्राफ जैसे मनने पर दोस्तों यहां पर यह लंबाई और यह लंबाई यह दूरी बराबर है यहां पर एक ग्राफ जैसा बनाने पर यह ऐसा क्यों करना पड़ रहा है क्योंकि अपने को इसके गटक करने है क्या करने है दोस्तों गटक करने है किसलिए करने है विदुद्शत्र की तिवर्ता की दिशा ग्यात करने के लिए तो यहां पर अपने पास यहां से जितना कोण यहां बना रहा है बात अब यहीं पर समझने वाली है जितना कोण यहां से यहां बना रहा है तो उतना ही कोण यह भी बनेगा क्यों बनेगा क्योंकि जितने दूरी यह है उतने को उतने दूरी यह है और जितने लंबा ही यह है तो ये जो कौन बनाएगा उतना का उतना ये भी कौन बनाएगा उसके बाद इसके जस्ट ये वाला कौन इसके जस्ट सामने वाला ये गौन इतना होगा और ये कौन भी इतना ही होगा अब अपने को इसके क्या गयात करने है गटक गयात करने है गटक गयात करने के लिए यहा दे रखाए दी ए वेक्टर और आधार ग्यात करना है यह एक्स गटक ग्यात करना है तो यहां फिर टिग्नोमेट्रिक रिलेशन से दोस्तों क्या आएगा यह रफ का में लाल बटेवा कक्का यह दोस्तों मैं ऐसा डाइरेक्ट भी बता सकता था कि विजुश्यत्र का एक्स गटक कोस्थिता होता है वाई गटक साइन थिता होता है तब यह ठीक था लेकिन अपने को यह कोस्थिता साइन थिता केस प्रकार आया है मैं अभी यही समझा रहा हूं डाइरेक्ट याद रख और कंड का रिलेशन यह क्या होता है दोस्तों त्रिकोन मिती के अधार अपोन कंड से क्या होता है कोस थिटा पहले वाला एल अपोन के होता तो साइन थिटा एल अपोन ए होता तो टेन थिटा बीच वाला कोस थिटा मतलब पहले वाला साइन होता है फिर कोस होता है फिर टेन ह होता है तो अपने पास को सिटा अधार ज्यात करना है करने कितना दे रिखा है दी इई इसी तरीके से इसका वाई गटक कितना होगा दूस्तों यहां एक लंब डालेंगे फिर यह जेड़ बनेगा एक अंतर कौन फिर यह जेड़ ठीटाई होगा ठीड़ा के सामने वाला यह पिलंबोगा यह अधार होगा यह कर्णं होगा फिर इसी तरीके से यह क्या अचीक, ने तो सेट करेंगे जिस को आ kan जिस तरीके से अपने इसको क्मूच, किया और दी इंग धूर्ट झाया करकर यहां एक त्रीबूज बना कर अपने पास क्या जाएगा दी इ इक साइन थिता होता है दोस्तों एक बात अपन यहां ध्यान रख सकते हैं हर एक के अंदर यह हुगा होगा जिस अक्ष के साथ थिटा कौन बन रहा है वो गटा को सिटा होता है है अब अब इस से पता क्या चला यहां पर अपने लिखना पढ़ेगा ये मिटा देता हूँ रफ काम था दोस्तों तो अब यहाँ पर क्या लिखना पढ़ेगा पी बिंदू पर विदुच्चतर के गटक वाई दिशा में बराबर तथा विपरीत होने के कारण एक दूसरे को निरस्थ कर देंगे जबकि एक से दिशा में विदुश्यत्र के गटक एक ही दिशा में होने के करण कुल विदुश्यत्र की तिवृता एक से दिशा में ही होगी या एक से दिशा में ही होगी या ओपी दिशा में ही होगी अर्थात एक समाल अपरीमित चालक पटी का के लंभवथ विजुद शेद्र की तीवृता की दिशा होगी बात क्लियर है ये लिखना है दोस्तों ये आपका काम है उसके बाद अपने को कुशन का दूसरा पार्ड करना है तीवरता की बात कर ली विजुद चदर की दिशा की बात कर ली अब अपने को क्या गयात करना है विजुद चदर की तीवरता का मान गयात करना है मान गयात करने के लिए मैं यहां पर यह डाइग्राम बनाता हूं वापस एक बार हो मान ज्याद करने के लिए अपने को क्या करना पड़ता है दोस्तों मान ज्याद करने के लिए अपने को गाउसियन प्रष्ट की कलपना करनी होती है गाउसियन प्रष्ट की कलपना करते हैं ये अपने पास अपरिमित चालक पट्टी का है जिसकी उपर अपन ने आवेश दिया है रूव आवेश इसकी सत्व पर एक समान रूप से वित्रित हो चुका है इसकी सत्व पर एक समान रूप से वित्रित हो चुका है अपन क्या करने एक बेलना कार गाउसियन प्रस्ट की कल्पना करने पर यह एक Gaussian प्रस्ट है इसकी अपने कल्पना करी अपने को लिखना होगा दोस्तों क्या लिखना पड़ेगा कि एक समान आवेशित अपरिमित चालक पटीका के कारण विदुचित्र की तिवृता का मान ज्याद करने के लिए एक Gaussian प्रस्ट की कल्पना करने पर यह Gaussian प्रस्ट की कल्पना करते हैं तो इसके तीन बाग हो जाते हैं एस वन एस टू और एस थ्री तिनों के यहां ध्यान रखना है एक बात इस्पेशल ध्यान रखना यह ऑबजिक्टिव का ग्यूशन भी है और लगबग लगबग हर एक में काम आता है क्या आता है किसी भी चालक के अंदर विदुचित्र की तिवृता का मान जीरो होता है कि क्या आ रहा है गाउस के नियम से मैं यहां लिखता हूँ गाउसनियम से गाउस का नियम क्या है दोस्तों गाउस का नियम है किसी बंद प्रस्ट से संबंद किसी बंद प्रस्ट से संबंद विधुत फ्लक्स का मान उस बंद प्रस्ट से संबंदित आवेशों के बिजिये योग या उस बंद प्रस्ट में इस्थित आवेशों के बिजगनितिये तथा हवाया निर्वात की विद्ध शिलता के अनुपात के बराबर होता है गाउस का नियम क्या है अभी यह यहां पर बता रहा हूं क्या आता है क्लोजğe इंटिकेशन इवेक्टर ds वेक्टर इसील टू समेशन क्योपों एपसलों नोट यह विद्द फ्लक्स है विद्द फ्लक्स को क्या है इक्थर डोचीड्ट घंत लिए ब्रदशित करना आए तरी के लिए एक लपांच लिए यहाँ पर अब इवेक्टर की दिशा तरी कि दिशा किदर अपने पहले से पढ़ लिया कि विजुचेदी की त्यूरता की दिशा इधर के लंवत या एक्स दिशा में इवेक्टर की दिशा इधर अब यहां पर डिएस वेक्टर की बात आ रही है डिएस वेक्टर डिएस वेक्टर है क्या यह दोस्तों च्छत्रफल सदिश है और च्छत्रफल सदिश की दिशा हमेशा प्रश्ट के लमवत होती है यह पन्ने प्रश्ट लिया है यह पन्ने प्रश्ट लिया यह पन्न प्रश्ट इस प्रश्ट के लमवत किदर होगी इदर किसकी दिएस वेक्टर की दिशा यहां पर यह प्रस्थ है इसके लमवत यह होगी यह जो प्रस्थ है इसके लमवत इधर दिएस वेक्टर की दिशा किदर होगी इसके लमवत और यहां लिखने की आवशकता ही नहीं है अगर लिखना चाहें तो लिख जरूर सकते हैं यहां प इसे लिश्यालमवत होती है और यहां पर अभी Tino के लिए रखना है गाउस नेखेंग लगाना है गाउस निखेंगा थीनों के लिए लगाएंगे तो क्या होगा दोस्तो TV इस वन कर से कर सोट दी एस वेक्टर अग्लाइंगे टॉस एस टू collar to arrest वेक्टर प्लास एस त्री ए वेक्टर डोट डी एस वेक्टर इस इकल टू समेशन क्यू उपॉन एपसालन नोट इसके बाद दोस्तों अपने गाउसनियम लगा दिया तीनों के लिए अब यहां पर अब ध्यान से समझना है जब डोट को सोल किया जाता है या इसकोसब करेंगे तो क्या आएगा अपने पास थोड़ा और में यहां लिखता हूँ नहीं सो क्लोज इंट्रिगेशन EDS कोस थिटा कहां पर S1 पर फिर प्लस क्लोज इंट्रिगेशन S2 EDS कोस थिटा प्लस क्लोज इंट्रिगेशन S3 EDS कोस थिटा is equal to summation Q upon epsilon not अब दोस्तों ध्यान से समझना है कि यहां पर इसके अंदर तो विदुष्यत्रिकी तिवर्था कमान कितना होता है 0 E IN कितना होता है 0 होता है यह हमेशा ध्यान रखना है तो S1 पर विदुष्यत्रिकी तिवर्था 0 है E कमान 0 तो यह पूरा का पूरा 0 जारएब फिर एसटो की बात करी जाए यह स्टों और डीस के बीच में कितने डिरी का कौन बन makes कि तो नब भी डिग्रिका усे Bakशा टिटा इसलेंट ना है नाइट बीडिकरी तो एक chemicals यह पर लिख देता हूँ लिख देता हूँ एस वन में कि ए इन इस इकल टू जीरो यहां पर लिख देता हूँ चालक के अंदर कि एकमान कि शुन्य होता है इस्कुरी में लिख दिया फिर एस्टू पर कि टीटा बराबर कितना नवे डिगरी इस थ्रीपर ते पर यहां पर एस द्रीपर टीटा कितना दोनों दोनों दोस्तों इस रूड़ की देशा क्या है एक ही एक दिशा में ओठ टिटा जीरो डीगरी का बनता है दो बसे हैं कोई यहां से चलना शुरू हुआ और दूसरी बस भी यहीं से चलना शुरू हुआ तो कितने डिगरी के कौन पर चल दिये यहां देखिए एस टू के अंदर ठीटा नबबे डिगरी रखना है इडी एस कोस नबबे का मान कितना होता है दुस्तों कोस नबबे का मान जीरो होता है शुन्य होता है तो जीरो से इसको मल्टिप्लाइए करेंगे तो यह भी पूरा जीरो आ जाएगा प्लस इडी एस यहां पर क्या रखेंगे ठीटा इसकल टू जीरो डिगरी कोस जीरो का मान वन होता है वन को इससे मिल्टिप्लाइए करेंगे तो क्या आएगा ईडी एस इस इकल टू समेशन क्यों एपसलन नोट यहां तक दूस्तों समझ में आया है आपने नोट कर लिया तो और डी एस का समकलन करेंगे तो क्या आता है दोस्तों एस का सब्सक्राइब इस का समकलन उता है एस इस इकल टू समेशन क्यों एपसलन नोट अब दोस्तों में उपर लिखता हूं अब दोस्तों में पास यह क्या आ रहा है इस समेशन क्यों एपसलन नोट इसकी उपर आवेश कितना है इसकी उपर आवेश मान लेते हैं क्यों आवेश है इस इस इगल टू क्यों पॉन एपसलन नोट मान देगी आवेश इसकी क्षेत्रफल में समान रूप से फेल गया है तो इसको पन क्या लिख सकते हैं क्षेत्री आवेश गनत्व लिख सकते हैं या क्षेत्री आवेश गनत्व की रूप में लिखे हैं अपन तो क्षेत्री आवेश गनत्व को सिग्मा लिखते हैं सिग्मा क्या होता है क्षेत्री आवेश गनत्व क्या होता है एकांक क्षेत्रफल में आवेश की मात्रा क्षेत् नोटेशन यूज कर सकते हैं एक आंक शेत्रफल में अवेश की मात्रा क्यों कई दी फॉर्मुला बनाएंगे एस को इधर बेजेंगे तो यह मल्टिप्लाइ में चला जाएगा क्योंकि यहां भाग में इसका मान यहां रखेंगे तो इस इकल टू सिग्मा एस अपॉन एपसल नोट यही अपना रिक्वाइड अंसर है तो दोस्तों इस अनुप्यों के अंदर अपने क्या चीज़ें करें सबसे पहले तो करा विजुचेतर की तीवरता की दिशा का मान याद किया कि दिशा किदर होगी लंबबबत होगी ओपी दिशा में होगी यह पनने लिखा उसके में शेयर करना अपने दोस्तों को बताना है कि सरल तरीके से आप यह पर सकते हो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में थैंक यू